नमस्कार आप देख रहे हैं दिललन टॉप डॉट कॉम और ललन टॉप चुनाव यात्रा मध्यप्रदेश में अपने चौथे पड़ाओ पर है टीम हीरा पहुच गई है चिंदवाडा बनोच आए है मेरे साथ और मैं हूने खिल और जब चिंदवाडा का जिकर आता है तो सा हिंदुस्तान में फेमस है और अगर जो घिसी पिटी शब्दावली है हिंदी के उसमें कहेंगे कि एशिया में फेमस है या वर्ल्ड फेमस है उसके बाद चिंदवाडा इसलिए खास है क्योंकि जो इस सूबे के मुख्य मंत्री है शिवरा सिंग चौहान वो लगातार निय चिंदवाडा से होकर जाएं यह दो चीज़ें स्टैबलिश करती है कि चिंदवाडा बाहर के लोगों के लिए उसके पहचान क्या है और एक और चीज़ है चिंदवाडा के बारे में जो जोड़ा जाना चाहिए कि चिंदवाडा से जो आसपास की जिले हैं वो खूब जलते हैं क्योंकि इस तरह की बाते होती है कि चिंदवाडा में जो रौनक आई है चाहे उसका श्रे एक पार्टी ले या दूसरी पार्टी ल जाती हैं हम उसी चिनवारा के जिसके डेवलेप्मेंट मॉडल का आप यह कहीं कि नारा देकर के बाकी जिलों में वोट मांगा जाता है कमलात अपनी चोनाईव सभाओं में कहते हैं कि मुझे वोट दो बैतूल को चिनवारा बना दूगा बालागाट को चिनवारा बना अपकुला में तरीके होते हैं ये तकती अपने गाउं के बाहर तान दी है इस पे लिखा है ग्राम पंचाइत मचेरा जो कि इस गाउं का नाम है विकासखन मोखेड विदान सभा शेतर पांडुरना जिला चिंदवाडा हमारी मांग मूलभूस विदाएं पहली सड़क दूसरी प्रात्मिक स्वास्त केंद्र और तीसरी शिक्षादी बुन्यादी लेकर विदान सभा चुनाओ का वहिशकार किया जाना है कोई राजनीति में जिसका डेवलेप्मेंट मॉडल बता बता करके दूसरे जिलों को जलाया जाता है बाइसाब आपका क्या नाम है जी इसवर वाडिवा इसवर आप मचेरा के ही रहने वाले हैं यह बोड क्यों टांगना पड़ गया जी इसलिए टांगना पड़ गया कि आज तक कि सतर सा कि अजादी के बाद भी आज तक कि मुल्बू सुईदा हमें इस ग्राम पंचायत को नहीं मिलिये इस वज़े से हमको यह बोड टंगना पड़ा है यह इस्तिति आ गई है कि मुल्बू सुईदा ना होने की वज़ा से आज यह कदम हमें उठाना पड़ा और सड़क ना होने कि वज़े से आज इंबूलेंस यहां तक नहीं पहुच रही है और जो जो प्रशाओ के दोरान में हिलाओ को जो डिलेवर के लिए ले जाया जाता है वह चार कंदों में ले जाया जाता है मतलब बारिश जादा होने की वज़ा से रोट का बहुत जादा हो जादा है इस एलान किया कि आप लोग अप लोग इस बार किसी पार्टी को वोट नहीं देने वाले हैं ठीके को हुआ या अप से वोट मौक मांगने आई तो आप को नहीं क الإलिक को है यह जब आप लोगोंने यह बोला कि अब नहीं देंगे वोट किसी को सब्सक्राइब लोग आये थे क्योंकि उनकी ड्यूटी है चुनावा प्रक्रिया को संपन कराना नेता लोग नहीं आये थे लेकिन कोई भी जैसे पार्टी का तो मालम चलता है लेकिन दो बार कब यह साल कि तक दिन आज इदर पास में आजए बाइसाब क्या नाम है अपना मैं तुम्राम कमलनाथ कब आयते यह आयते एक बार दो बार आये चुके हां पर अगर पहले बहुत दिन हो गए उनका मेरे को राजनी थी मेरे को कितने साल हो गया तो मालूम नहीं तो बोले में आज तो बोले एली जीब से आओंगा ऐसे अब यसन देखे चला गया फिर इस साल को भी आया ता कौन सी दिन आया तो अच्छा यह यह एक और मतलब इस गाहों की सच्छा ही है कि इस गाहों में हेलिकॉप्टर से आया सकता है जीब से नहीं आया सकता हम किसी तरह अपनी गाड़ी यहां पे ले पार्टी जोर जब अफसरान इनको मनाने आये तो उन्हें कम से कम तकलीफ ना हो बाइसाब आप क्या करते हैं कुछने सर्मर्ग कुछने खेती तो कुछने क्यों खेती काम खेती भी तो काम है आपकी गाव में एक सड़क का इन लोगों ने बता है यह कि घाटी कितनी होगी जो लोग जो लोग गणितक की जो बैटे हैं वह इसमें गुणा भाग करके उस सड़क का ग्रेडियंट माप सकते हैं कि घाटी और 800 फीट की चड़ाई है तो जो गोलाई में गाड़ी को चड़ाई मतलब मीडियेट करनी पड़ती होगी और कच्ची सड़क पे जो कि अब जाके कच्ची सड़क हुई इससे पहले तो थी नहीं हेलिकॉप्टर से आना पड़ता था वो ग्रेडियंट है अच्छा यहां पे कभी किसी को गाड़ी अगर लानी पड़ती थी किसी काम से धक्के स भी तो कोई चार कैसे लाते थे कहीं से भी था कुछ नहीं साब कहीं से नहीं लाता था तो फिर आप लोग फिर काम कैसे चलाते हैं कि pierwsze कि जुटर से इस एक पाहली रस्ता थे देर से बाहर से भाजू से यह तो अभी बन जाये ये भी आप दो आपन नहीं बना कौन इन का अरे ठीक है यहां पर पानी आता है नहीं आते सर टंकी है यहां पर टंकी भी नहीं तो आप लोग फिर पानी आप लोग किदर से लाते हैं नीचे से लाते हैं सर गड़गुंदी से लाते हैं गड़गुंदी किता है यहां से डाई किलो मीटर नीचे तो वहां से घ तो और जब पानी पर साथ वगेर होता है तब तब गाउ में रहता है सर अच्छा तब हाँ एक मिनिट एक उधर आप से भी करते हैं हाजी एक मिनिट मैं सर आपके पास भी आ रहा हूं मैं तो यहां पे जब यह जीरिया कभी पानी पीते हैं आप लोग जब यहां पर पानी एक जो लोग बहुत उतना नीचे तक के नहीं जा पाते हैं वह लोग 220 प पानी पीते हैं5 यहां की अगी this效 होता है कुमय जैसा होता है जहांपे प्राकर्तिक श्रोथ होता पानी का उसको धिरे तब् λέe में जमा करते हैं मटकी में जमा करते हैं उससी पर नोग किसानी फिरे प्रकुम कर रहे हैं मुझार्स सबी कर रहे हैं तो आप लोग आप माल जो आप लोग यह किस चीज़ की खेती करते हैं सरा आप अपने खेती किर्षानी करते हैं क्या क्या उगाते हैं मक्का अच्छा कुटकी बस इत्ते उगाते हो तो यहाँ सिचाई के लिए पानी है गाव में नहीं पानी नहीं तो पिर किती फसल अपन लेते हैं यह अपनी बारीस बारीस का फसल लेती अच्छा और बारीस नहीं हुई तो आपनी बारीस नहीं होई तो गया और मजदूरी आज पर अपना नहीं होती आपकी और रोजगर गरेंटी वैसे टो फसल के समय बीचलने चाहिए लेकिन सौ दिन आपको नहीं मिलता नहीं ठीक है राशन लेने आप लोग किधर जाते हैं लावा गोगरी लावा गोगरी कितने दूरे भाई साब यहां से हुआ होगा जी दूट आठ एक किलोमेटर और आठ किलोमेटर उसमें जिसमें पहले धाय किलोमेटर का घाट उतरना पड़ता है ठीक है और कोई बच्चे हैं जो स्कूल जाते हैं यहां पर कहा है एक एकाद को बलाईए अपन आपन ने सब स्कूल छोड़ दिया क्या हां अरे स्कूल क्यों छोड़ा आपने सर पिस्कूल जाने में तकलिव होती थी यांग अच्छा कहां जाते थे आप स्कूल लावा कोगरी और और कोई है आप पढ़ते हैं अच्छा कौन सी क्लास में पढ़ते हैं आप 11 आप 11 में पढ़ते हैं कहां लावा कोगरी आज आज स्कूल विए लिकिना आज ने गए तो आप सरकारी स्कूल में पढ़ते हैं प्राइबट में अच्छा और वहां पर पढ़ाई ठाक है नहीं ठीक टाक तो नहीं चलती फिर भी कैसे पराई कर लेते हैं क्योंकि और दूसरा स्कूल नहीं है बहुत दूर है ना स्कूल वह इसकूल बस तो आप लोग कैसे करते हैं फिर यहां 108 आती है गाड़ी आती हो सरकारी एंबुलेंस नहीं यहां अ चली नहीं तो फिर जब किसी को बेस्ति की में प्रसूतए हों बहूली में लेकर जाते हैं और जब ऐसा जादा घड़ाहित खर्ावे टाभी उपर को यादा नहीं फोबीए लेकर जाना है तो फिर जब आपन वो गाड़ी बुलाते हैं एक स्वाट वाली कितना टाइम लगाती है नीचे आने में लग जाता है यह गोल्डन आर वाला जो मामला है उसमें दो गंटे वो इसको नीचे और यहां से नीचे आपन डोली में ले जाएं कितना समय लगता है किसी को है हैं कि अधिक लगें ब्याइव तो एवर उतारते आवर जाते लग जाते हैं नहीं दो तीन घंटे आप दो गंटे जो वो श्रावन कुमार वाली डोली होती है उसके अच्छा आप आप लोग पढ़ते हैं अच्छा आप आप लोग कॉनसी स्पूल पर हैं नाव किस कैसी पढ़ाई है वहां पर है जांग लोग दो गंडे पहले निकलते हैं फिर साम को भी छुटी होता है इसाड़े चार बाजे तुदर से भी बस नहीं लापाती तो हम लोग पैदल आते हैं कि आपको साइकल मिली जो बढ़ती है लड़कियों के लिए मिलाता अच्छा आपको आप दुने के वर नहीं तो यहां साइकल कैसे लिजाएं अच्छा मामा की साइकल है लेकिन मामा का रोड नहीं तो फिर चलेगी कहां पर आचा और कोई तकलीफ जो बिटा आप लोगो यहां पर आती है आने जाने में प्रब्लम चलता अच्छा वो और सुलाबागा कि हां आजा इधर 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 आओ ना तब तब ही तो नहीं है नहीं है आप लोग गए थे कि आम पहुंचा देंगे फिर अभी तक नहीं आए कि कब गए थे आप लोग एक तो मैंने वोड़ा है जाने के लिए जादा दिन नहीं हुए अधिती माइक बाद गए थे और कौन गएक्टर आप नाम से जानते हैं कैसे जैन है कि मिले थे आप से नहीं मिल यह नहीं मिल पाया आचा आप लोग किते लोग गए थे यहां से 20 लोग गए थे लड़की कल्वीद मिले ने नहीं प्र बात करने कौना आया था आउन पितें यहां जो शासन प्रशासन नेतागिरी उस सब का हाल है ठीक है अच्छा यहां पे कि अभी 70 साल हो गए हैं आजादी के बात से तो यहां पंच सरपंच तो हुए होंगे है ना तो आप लोग ने अपने जो पंच हुए सरपंच हुए उन लोग उनसे नहीं कहा कि सड़क बनवाओ सड़क तो उनके आदिनियम सड़क कहां बन पाएगा सर उनकी नियुक बताते ह सब्सक्राइब करें ना आगे कि यहां यहां कलेक्टर क्या देन सोपे हमने तो बहुत प्रियास के रहे उसके बाद में रोट नी बन पाए मैं यहां इसी डाना का निब्बू कड़क रहने वाला हुए वहां भी रोट की इस्तिते बेसाब खराब है क्या कर लिए हम ठीक है अब यह चीज यह जितनी चीज़े इन लोगों ने यहां पर बताई है यह एक तस्वीर खीचती है कि यहां पर जो हाल है वो कैसे हैं अब कहने कोई कहा जा सकता है चूकि मेरी शुरुआत में मैंने कहा था कि यह गाओं छुपा हुआ है यह मैप नजर नहीं आता है सब्सक्राइब दरसल इस गाहों के साथ में सरकार सरकार खेल लगया अपने यहां विदान सब्सक्राइब कौन सी लगती है कि पांडूरना कित्ता दूर है यहां से साथ किलोमेटर साथ साथ से चिनवाडा से नब्बे हो यहां साथ कैसे हो जादा होंगा सब्सक्राइब किसको पांडूरना किसको मालूम मुझे मुझे पता है क्योंकि पर चिनवाडा को कोई लोकल आदमी बताओ साथ किलोमेटर पड़ेगा अंदर से रास्ता है कि यह दूर पड़ेगा ना आपको चिनवाडा पास में पड़ता है अच्छा पहले पहले अपन मतलब मुलता ही तरफ निकलते हैं फिर पांडूरन निकल जाते हैं कैसे कापा पेसी एक रोट है यहां कनान के पास सितीन रो बैठते हों अगर होते होंगे तो बैठेंगे ठीक है विकास कंड कौन सा है यहां पर जालिस किलो मेटर अब यह दो चीज़ा हो गई ठीक है एसदेम कौन सा लगता है यहां पर साथ किलोमेटर करें साथ किलोमेटर साथ किलोमेटर सौसर है ना साथ या सत्तर किलोमेटर आपके विदाएक महदे जी का भी घर है शहर है और जो इनका विकास खंड है मोखेट जहां पर डेवलोप्मेंट ऑफिसर इनके बैठते हैं ठीक है वो भी आज़े 40-45 आप बता रहे हैं ठीक है और जिला चिद्वाड़ा कितना दूर है यहां से लगबग पहती 40 किलोमेटर है तो यह इतने इतने सारे एड्मिस्ट्रेटिव के हिसाब से मद्रप्रदेश के बहुत बड़े जिलों में आता है जोगरिक शित्रफल के हिसाब से और घाटियां है पहाड है चड़ाई का रास्ता होता है तो आसानी से आप जाने सकते हैं और इन सारी जगों के जितनों के नाम लिए यह एक हाईवे पे नहीं है यह अलग अलग दिशाओं में पांडूर ना उस तरफ कहीं पढ़ता होगा इस तरफ पढ़ता है ठीक है मोकेड़ इधर कहीं होगा ठीक है सौसर इधर कहीं है और चिनवाड़ा इधर है पीछे तो यह पूरा एक चक्कर घुम जाता है ठीक है और एक सटक की बड़ी आपकी दिक्कत साथ होगй अस्तिता जो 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 बच्चीय जो नहीं जा पातें इस वज़े से वह मां कर रहे हैं इसके साथ साथ और जो सदो पुछ इसलिए अस्तिता थिए और एक और जो स्कैम है जिसके बारे में आपको बताना चाहता हूं कि दरसल आप अगर मचेरा के नाम से शास्की योजनाओं के बारे में जानकरे निकल वाएंगे तो कागस में आप को नज़रा आएगा कि मचेरा तक के पतानमंत्री ग्राम सड़क योजना की सड़क आती है ठीक है वो पेपर पर है उस सड़क से चलके हम भी आये हैं लेकिन ये एक तरह से वाइट वाश है क्योंकि कि यह कितने डाने गाओं में चार और सबसे बड़ा यह वाला यह वाला तो नीचे वाला था जो घाटी से नीचे पड़ता है उन्हें वहां तक की रोट बन गई है नीबू खेड़ा करके वहां पर रोट नहीं है बिलकूँ यहाल है ऐसा इधर है व पहुत से अधिकारी आगया सब एस्डियो माय तैसिलतार रहा है यह तक्ति टांगने के बाद ठीक है इसके पहले कौन को नाया था कोई बेड़ा एक मिनिट को यह इसे पहले कोई कलेक्टर बगेरा या स्टीम कोई बड़ा नेता इसके पहले कोई नहीं है अच्छा नहीं स ुआ तो मेरे ख्याल जितने चीजें यहां के लोगों ने आपको बताई वह साफ साफ तफसीर पेश कर देती है उस लोगों को जलन होती है बार बार उनका नाम घशीटक ने कि सिर्फ के डोमेन में आता है यह सड़क बनवानी चाहिए ते शिवरा सिंग चौहान के प्रशासन को उनके 15 साल के शाषन में कभी भी समय अपना नाम के सब्सक्राइब काउंसी पार्टी जीटेश कोए मतलब अट हमारे जाच मांग था रोट और सिकशिक और असपता यह मांग था पानी का मांग नहीं था पानी के देवाने था तुम चित्ते मेन पानी पियोगे उत्ते मैने का पैसा देव तो इन्हें फाइशी बें कर दिये पैसा नहीं देटें लोग इसके कारण से हम आप चालू करेंगे पॉम चालेक जो है यह यह पॉम चालेक है अभी दिन के पाथ यह खड़ा यह यह बीच में खड़ा आजे आप इधर आज तो फैसे तो पर इने पॉम चलाते हैं पांच मेहना चला है गर्मी में बारिस में हमको पानी को सरपतल्ब आब लोग बिल नहीं बढूपो क्या गुलित है kukuk asø मीलते हैं अच्छा ये शरपंशाप के रहें आप लोग बिल नहीं बरतें ल्का भाई क्या तुन हम फूकट की पाणी तोड़ी पी रहे यह के पाहिसा तो देए मूत थाए नढ तेनंगे Sans相 polsk 12 Kiss के पैसा देते हैं इसलिए पानी की तो ऐह पाणी मेला इरें पार यह पास यह राइनी पीर से सुम्Bu assignment । बस एक घंट आति है। एक टेम में पानी पूरेंगो और हैंड पंप है गाव में हाँ नहीं नहीं तो आप लोगों ने बोला निस आप हाँ पैसे आप लोगों ने बोला निस आपको के हैंड पंप लगवाओ अब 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 अभी सर पंच कौन सर पंच कौन फी तो मतलब इनकी श्रीमत्ती जी ठीक है उनका नाम क्या है सुकुरी आच्छा इनकी श्रीमत्ती सर पंच और इसलिए यह सरपश पती है और मदधदेश क्यूंकि पार्शतपती वाला कल्चरख चलता है तो गाओं गाउं कि मताने सरपश बन जाती है क्योंकि नियम है तो उनका जों सर्पशल काम डिसार पतिल्म तो यह लोग बोल रहे हैं कि यह तो बोल रहे हैं कि बिल भी बढ़ती आपने हैंडपम क्यों लगवाया तो गाड़ी चड़ेंगे तब तो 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 वह तो था ठीक है है तो एक वह धपम मशीन भी तो आती जो उस पर पर सातवा सबस्क्राइबं चवाहरी बाकि यह कौन सी पार्टी कहा हैं आप यह घानताह है तोफ प्रल सरपन हैं फिर लिए हैं लडंगे मीरे मेरे जैसे मूझे नहीं था तब से है तब समय प्राज कर रहा हूं और खुद यह घाटी को लेकर मैंने छेसे मीटर सारे शेसे मीटर करके करके मैंने नर्यगा से काम करवाया हूं यह लोग तो कह रहा है कि सौधिन तु मिलता ही नहीं अनको उनको वह जॉब काड़लाओ लौ यह हैं की सर पंस अपके रहे हैं कि एक बीनि तु निष्टाइन डों सो ग्यारो progress आप किसी कुई मिल smiles कि सव अब आगbane की की इए चबहुत हैं क्यां थstop है सुदिन का जैसे पने में जाता है कांवड घ्ल। क्या क्या बेटा पैसे तो मिलती चने ना पैसे नहीं तो कार्ण करता है पता नहीं जाता है यह यह जॉब कार लाव बोल रहे उसको भरता कौने फिर एक मिन मंग आओ लेओ लेओ जल्दी से अभी है ना जल्दी से जॉब कार्ड लेओ तो यह भरता को ने फिर जॉब कार्ड ठीक है तो यह तो एक फिलाल आपको जोड़ना चाहिए मैं सब्सक्राइब आपको निम्भू खेड़ा भी चलना पड़ेगा वहां के राश्ता और गाहों का दसा देख सकते हम यहां कुछ कहने दें कि वहां कुछ है यह निक है आप आगे देखके चलके और दे सकते हो एक फिल्वालर्य यह ओने हों ऑर और पार हो गया ना कि 100 दिन काम मिलता है कि देखा आप अच्छा यह आप पंप चलते थे कि यह बिलिवाली श्वत्या है कि निकिसी नहीं कि पानी आया है और पानी अभी इसली बंद है क्योंकि मसीन खराब होने की वजह से अभी बंद है अभी सुदुरा है और उसको चालू करने वाले हम लो एक दो दिन में अभी लाइट वाइट खराब होने की वजह से और चालू नहीं किये और चालू करवाएंगे इस चीज़ का पंचाइद इस तरफ पे जो काम हुआ है वह वास्तविक हुआ है यह अ सुना दो मिन चerए कि पानी काप से बंद है अबसे बंदन आप तो जब तक अपर मोर्टरने चलाती उइसया लेकिन बिल परनी बठारहे है कब के बता रहे है को यह लोग नहीं भरते है अच्छा आगे पीचह आ कि पिचे वरते हैं आई में अर्टक है ऑग जानरी बात कालेंगे लेकिन आपने इस विडियो को अगर अभी तक कि देखा तो आप यहां पे विकास की क्या हालत है और ये दिन के उजाले में अन्धेरे में डूबा रहता है सदक नहीं आती है इसलिए मास्टर आने से डरते हैं आते हैं जब आते हैं तब आते हैं और पांच वी तक की ही क्लास है पढ़ने के लिए लोगों को घाटी उतर की नीचे जाना पड़ता है स्वास्त सिवाओं का खाल यहां पर बेहाल है एक स्वाट जो अंबुलिन सर्विस है मत्रपदेश सरकार की वो नीचे तक के आती है दो एक घंटा वो लगाती आने में दो घंटा इनको नीचे जाने में लगता है जूली में और इसलिए इस बार के चुनाव में ये लोग वो हुआ है